कोर्ट ने भी इस पूरे मामले में पीड़ित परिवार के लिए सुरक्षा की बात कही थी और जिसके बाद अब आखिरकार सुरक्षा दे दी गई है। इससे कितना संतुष्ट है परिवार? और कुछ ही देर पहले यहां पर एसआईटी की टीम जांच पड़ताल करने के लिए एक बार फिर से गांव पहुंची थी। क्या कुछ जांच पड़ताल आज की गई एसआईटी द्वारा?
देखिए, जो सिक्योरिटी का सवाल था वो किसी हद तक सरकार ने पूरा किया है और बाकायदा यहाँ पर अधिकारी भी आए थे रात को, उन्होंने यहाँ बातचीत की है परिवार से और पूरा सिस्टम की सुरक्षा यहाँ किस तरीके से है और जो लोग यहाँ से मूव करेंगे उनको ये सुरक्षा किस तरह प्रदान की जाएगी।
हम्म। हम्म।
और आप देखेंगे कि मेरे पीछे ये जो पूरा गैलरी है, इस गैलरी को पार करके ही आप घर के अंदर जा सकते हैं, लेकिन उससे पहले जो सिक्योरिटी रीजन है उसकी वजह से यहाँ इतने सारे लोग लगे हैं और नाम अंकित कराना होगा, पूरा ब्यौरा अंकित कराना होगा रजिस्टर में, उसके बाद वो घर जा सकते हैं।
हम्म।
इससे पहले जो मेटल डिटेक्टर डोर है उससे भी गुजरना होगा और मेटल डिटेक्टर से हर व्यक्ति की यहाँ पर चेकिंग की जा रही है। दूसरी तरफ जो एसआईटी की टीम है उसका समय जो है दस दिन बढ़ा दिया गया है और कुछ नए फैक्ट्स निकल कर आए हैं, कुछ नए अभिलेख जो है एसआईटी की टीम जमा कर रही है।
बिल्कुल।
मेरी बात हुई गृह सचिव जो एसआईटी टीम को हेड कर रहे हैं भगवान स्वरूप, उन्होंने बताया कि इस मामले में जो भी अभिलेख और अगर जो परिवार है वो देना चाहता है उनको तो दे सकता है और 16 अक्टूबर को अब ये एसआईटी की जो रिपोर्ट है वो फाइल हो सकेगी। यानी अब हाईकोर्ट का जो सुनवाई होनी है उसके बाद तक का इंतजार किया जा रहा है।
हम्म।
जो कार्रवाई की गई थी एसपी, डीएसपी और बाकी पुलिसकर्मियों के खिलाफ, बस उतनी ही कार्रवाई फिलहाल रहेगी जब तक 16 अक्टूबर की तारीख नहीं आती। और हाईकोर्ट में जो सुनवाई होगी उसका जो नतीजा देख लिया जाएगा, उसके बाद फिर जांच को किस तरीके से सबमिट करना है या एक्सटेंड और करना है ये सब तय किया जाएगा सरकार के द्वारा। तो जो 10 दिन की जो जांच का जो अवधि बढ़ाई गई है उसका कोई लॉजिक तो फिलहाल समझ नहीं आता, लेकिन जो परिवार से सुबह मुलाकात हुई है एसआईटी के हेड की, उन्होंने कहा है कि परिवार जो भी अभिलेख और देना चाहे, जो भी सबूत देना चाहे वो उनको दे सकता है।
हम्म। हाँ।
कल एसआईटी की टीम ने यहाँ जितने भी घटना स्थल हैं जहाँ पर गैंगरेप हुआ या फिर जहाँ पर शव जलाया गया, उन सभी जगहों का दौरा किया था और घर तक भी एसआईटी की टीम पहुंची थी, लेकिन अंदर नहीं गई थी।
हम्म।
लेकिन आज एसआईटी की टीम फिर से घर में आई है। दूसरे जो स्थल हैं या जो थाने के लोग हैं उनसे भी पूछताछ की जा रही है। लेकिन एसआईटी की टीम ने एक और बात साफ की है कि वो इस पूरे केस में जो पुलिस की भूमिका है उसी की जांच कर रहे हैं। बाकी केस में आरोपी और पीड़ित परिवार का कोई कनेक्शन था या नहीं था या जो भी उस दौरान के सबूत हैं उन सब की जांच खुद पुलिस करेगी, एसआईटी उसकी जांच नहीं करेगी।
हम्म।
या फिर पुलिस ना करेगी तो फिर जो सीबीआई की टीम, जो सीबीआई की जांच अनाउंस हुई है, तो जब सीबीआई की यहाँ पर आएगी तब वो सीबीआई जांच करेगी। फिलहाल जो पुलिस है इस मामले में इन्वेस्टिगेशन कर रही है और रोज नए बदलाव, रोज नए अपडेट्स जो हैं वो दिखाई दे रहे हैं।
बिल्कुल, चलिए आप नजर बनाए रखिए नरेंद्र, आपसे अपडेट लेते रहेंगे। फिलहाल तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अब खबर आगरा से है, जहां पर आलू व्यापारी ने फांसी लगा करके खुदकुशी कर ली है। बिजली के खंभे से फांसी लगा करके खुदकुशी की है। तो मृतक चरण सिंह चंदौसी से एक केस में वांछित था। तो एक बड़ी खबर आगरा से, जहां पर।